नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं एग्रीटेक गुरुजी और मैं हूं आपका दोस्त सुरेश जाट। दोस्तों, जैसा कि पिछले दिनों मैंने इस झटका मशीन का वीडियो बनाया था तो आपके बहुत से कमेंट आ रहे थे कि सोलर झटका मशीन तो ठीक है, चलो हम खरीद लेंगे, लेकिन जो आपने वायर फेंसिंग करी है वो कितने बीघे में करी, कितना उसका खर्चा आया। तो मैंने कहा चलो एक वीडियो बना के आपको दिखाया जाए कि कितना खर्चा आया और कितने क्षेत्र में मैंने ये वायर फेंसिंग करी। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर इस चैनल पे आप पहली बार आए तो ऐसे ही खेती किसानी के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले एक मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में आपको बताना चाहूँगा। दोस्तों, हाल ही में मेरी नज़र एक Krishify मोबाइल एप्लीकेशन पर पड़ी जो कि किसानों के लिए बड़ा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। यह एक तरह से किसानों का फेसबुक है। इससे देश के किसानों को एक दूसरे को कनेक्ट करने के लिए ही बनाए गए हैं। Krishify का इस्तेमाल करके आप उन्नत किसानों से जुड़ सकते हैं, तेज़ी से तरक्की कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ वाजिब दाम पे गाय भैंस खरीद और बेच सकते हैं। इसके अलावा नया पुराना ट्रैक्टर, कृषि उपकरण जब चाहे आप खरीद और बेच सकते हैं। इसके अलावा आप फसल रोग के लिए सलाह भी ले सकते हैं। वहीं मौसम की जानकारी, फसल खरीदी बिक्री, पशु सुरक्षा की सलाह, मंडी भाव जानने के लिए आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। बस एक क्लिक पर Krishify पर पाएँ सभी जानकारियाँ। इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें। दोस्तों, जैसा कि आपको ये पीछे क्षेत्र दिख रहा है, ये पाँच बीघा का खेत है और इस पाँच बीघे को आप हेक्टेयर में मानेंगे तो एक हेक्टेयर की क्षेत्रफल है इस खेत का। तो इसके लिए मैंने ये झटका मशीन मंगाई थी और मैंने कोशिश करी कि कम से कम खर्चे में इस काम को बड़ा आसान बनाया जाए। तो यहाँ पे हमने वायर फेंसिंग के लिए ये आपको लकड़ी के खंभे दिख रहे होंगे सारे ही। ये बहत्तर खंभे हैं जो हमने सूखी लकड़ी पड़ी थी हमारे खेत पे, जिसका इस्तेमाल हमने कर लिया। बाकी अर्थ ओगर मेरे पास पड़ा था जिसकी सहायता से हमने इसके खड्डे करें। जैसा कि आपको बहत्तर पोल दिख रहे हैं, इन बहत्तर पोल के खड्डे हमने अर्थ ओगर से करे थे और लगभग दो घंटे के आसपास के समय में ये बहत्तर ही खड्डे हमने कर लिए। और वहीं अगर इसके पेट्रोल की, की बात की जाए कितना पेट्रोल जला होगा, तो अप्रोक्स डेढ़ से दो लीटर पेट्रोल लगा था और इस दो लीटर पेट्रोल में हमने सारे खड्डे कर लिए दो जनों ने मिलके। उसके बाद में हमने जब खंबे गाड़ने का काम चालू करा तो लगभग दो घंटे के आसपास में हमने इनके खंबे गाड़ दिए। रही बात वायर की, तो वायर क्या भाव लगा, कितना वायर लगा, तो मैं आपको बता दूं कि इस पाँच बीघा क्षेत्रफल में हमने तीन तार जो खींचे हैं, ये पंद्रह किलो वायर से हमने तीनों ही तार खींच दिए थे। और अगर इसके भाव की बात की जाए तो अस्सी से पिचासी रुपये किलो के आसपास का ये हमें मिल गया। हमने दो जनों ने मिलके तीन घंटे के आसपास के टाइम में हमने सारे ही वायर खींच दिए थे। यानी कि दो घंटे खड्डे करने के लगे, दो घंटे खंबे गाड़ने के लगे और तीन घंटे वायर खींचने के लगे। अब पंद्रह किलो वायर आप एवरेज सौ रुपये किलो भी मान के चलोगे तो पंद्रह सौ रुपये के आसपास का वायर लग गया, दो लीटर पेट्रोल लग गया। यानी कि टोटल ये खर्चा अगर हम मान के चले तो पाँच बीघा क्षेत्रफल में हमने दो हज़ार रुपये से भी कम खर्चे में वायर फेंसिंग कर दी और नील गायों से इस खेत को सुरक्षित कर लिया। अगर मेरे पास जैसे कि खड्डे करने के लिए अर्थ ओगर था, अगर आपके पास अर्थ ओगर नहीं है तो ये खड्डे करने का टाइम आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा मान लो, बाकी खर्चा तो यही रहना है। और अगर आप भी इस तरह की वायर फेंसिंग करते हैं तो वैसे हम सारे किसान हैं, लकड़ियाँ सभी के खेत में मिल जाएगी। अगर आप कम से कम खर्चे में वायर फेंसिंग करना चाहते हो तो मैं यही कहूँगा कि आप सूखी लकड़ियों का इस्तेमाल कर लीजिए, वैसे ही इंसुलेटर लगा दीजिए। इंसुलेटर अगर नहीं भी लगाते तो कोई भी प्लास्टिक की चीज़ आप या लगा दीजिए, ताकि कि कभी अगर हल्की सी बरसात भी हो जाए या किसी खंभे में नमी भी है तो करंट के ड्रॉपेज की समस्या नहीं आए और लगातार अच्छा काम करती रहे और अपने खेत की आवारा पशुओं से सुरक्षा होती रहे। टोटल खर्चे की बात की जाए तो पाँच बीघा ज़मीन, सात हज़ार का खर्चा, जिसमें झटका मशीन भी आ गई, वायर भी आ गए और सारा खर्चा भी हो गया। पाँच बीघा ज़मीन सात हज़ार, सात घंटे में दो आदमियों ने मिलकर हमने वायर फेंसिंग कर ली और हमारे इस रजगे की फसल को हमने आवारा पशुओं से सुरक्षित कर लिया। जैसे कि अभी आपको मेरे पीछे दिख रहा होगा, आपको काफ़ी ये हल्का रजगा दिख रहा होगा, आप सोच रहे होंगे ये इस प्रकार का क्यों है। तो दोस्तों उस साइड में जो हमने पिछले वीडियो में बताया था वो रजगा पशुओं को खिलाने के लिए, और ये रजगा एक एक्स्ट्रा फसल है, जैसे कि आप मान सकते हैं ये इंटरक्रॉपिंग की गई फसल है। यहाँ हमने पहले मेथी लगाई थी, मेथी को काट दी, उसके बाद में इसमें स्प्रिंग कलर से फुहारे लगा रहे हैं, तो यहाँ रजगा वापस से चल गया, इसमें रिजगा छिड़का था, तो अब इस रिजगो को काट के इसका बीज निकाल लेंगे। हालांकि इस बार पानी कम होने की वजह से थोड़ा सा कमज़ोर है, लेकिन इंटरक्रॉप में मेथी की फसल तो हमने ले ली। अब ये जितना भी रजगा निकल जाए तो एक्स्ट्रा बेनिफिट ही है, और बरसात होने से पहले खेत खाली हो जाएगा तो नेक्स्ट सीजन की फसल भी हम लगा लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वायर फेंसिंग पे बनाया गया वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया, इस वीडियो को आपने यहाँ तक देखा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और ये वायर फेंसिंग का हमारा सिस्टम आपको कैसा लगा इस बारे में अपनी राय कमेंट करके हमें बताना ना भूलें। और फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ बहुत ही जल्द एक नए वीडियो में। जब तक के लिए जय जवान जय किसान।